तो अभी कुछ दिन पहले ही हमारी गेम में Br rank का एक रैंक सीजन डाउन होके एक नया रैंक सीजन स्टार्ट होता है और उस रैंक सीजन में बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद मैं अपना मेन आईडी में Grandmaster लगा देता हूं। और Grandmaster लगाने के बाद मेरे दिमाग में ख्याल आता है क्यों ना इंडिया के वेपन ग्लोरी टाइटल के लिए पुशिंग की जाए और बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद मैं उस चैलेंज को भी कंप्लीट कर लेता हूँ और शॉटगन के इंडिया में 7 नंबर पर और स्नाइपर के इंडिया में भी आ जाता हूँ। और फिर बहुत देर सोचने के बाद मेरे दिमाग में एक आइडिया आता है कि क्या हो अगर हम यही चैलेंज को एक नया आईडी बना के करें तो क्या हम लोग ये सीजन के डाउन होने से पहले अपना ये चैलेंज कंप्लीट कर पाएंगे। यही जानने के लिए मैं एक नया आईडी बना देता हूं जिसका नाम मैं देता हूं GW साहिल। और इस आईडी में हम लोग के पास कुछ चैलेंज भी होंगे कि हम लोग को ब्रोंज से रैंक पुश करके ये आईडी में Grandmaster लगाना होगा और ये आईडी में भी ये सीजन डाउन होने से पहले वेपन ग्लोरी टाइटल के बैच निकालने होंगे। लेकिन ये बात बोलने में जितनी आसान है उससे बहुत ज्यादा मुश्किल ये चैलेंज हमारे लिए होने वाला है, क्योंकि हम लोग के पास ये आईडी में कोई भी गन स्किन नहीं होने वाली है और पूरा सीजन हम लोग सिर्फ Solo में रैंक पुश करने वाले हैं। और लॉबी तो आप लोग को पता है Solo में कितनी ज्यादा हार्ड आती है। इस सीरीज को हम लोग नाम देने वाले हैं Bronze To grandmaster. इस सीरीज का एक एपिसोड मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर दिया हूं जिसमें ब्रोंज से रैंक पुश करके मैंने प्लेटिनम 4 रैंक को अचीव कर लिया था। तो आज हम लोग आगे के लिए रैंक पुश करने वाले हैं और हम लोग के सेकंड एपिसोड का फर्स्ट गेम स्टार्ट होता है कलारी के मैप में। इस गेम में हम लोग के 3 किल होते हैं, जस्ट लास्ट के 17 एनिमी अलाइव होते हैं। एक एनिमी यहाँ पर लूट बॉक्स से लूट करता है और MP5 से उसको 715 का डैमेज गिरता है। एनिमी का स्किल ब्लॉक होता है और एनिमी के पास टॉगन होती है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा दूर निकलता हूँ, एनिमी को 2 हेडशॉट लगते हैं और यहाँ पर एनिमी पैक करने की कोशिश कर रहा है, उसके पैर पे गोली मार के मैं उसको लॉबी पहुंचा देता हूँ।
ठीक है।
और थोड़ा सा आगे आने पे जब मैं नीचे देखता हूँ तो नीचे बहुत सारी ग्लूवल लगी होती है और वहाँ पर फाइट भी होती है। तो यहाँ पर ग्लाइडर का यूज करके मैं सीधा इस घर की छत पे आ जाता हूँ और यहाँ पर एक एनिमी लूट बॉक्स से लूट करता है, लेकिन जैसे ही मैं जंप करता हूँ तो नीचे गिर जाता हूँ। फिर मैं जल्दी से ऊपर की तरफ भागने निकल जाता हूँ और यहाँ सीढ़ी के पास एक लैंडमाइन भी लगा देता हूँ। जैसे ही ग्लूवल के पास आता हूँ तो एनिमी का स्किल ब्लॉक करता हूँ और यहाँ पर एनिमी लूट ही कर रहा होता है, इसको डैमेज लगता है। यहाँ पर भाई मैं हेडशॉट मार के इसको डाउन कर देता हूँ। ये हॉल जाइन ले रहा होता है तो किल भी फिनिश कर लेता हूँ। पीछे से एक और एनिमी निकल के यहाँ पर आ गया है, उसने मेरी लैंड माइन भी तोड़ दी। जल्दी से हम लोग अपनी ग्लूअल को खोलते हैं और ये गेम में हम लोग के 6 किल होते हैं और 6 ही एनिमी अलाइव। और यहाँ पर बहुत तेजी से एनिमी के फुट स्टेप भी मेरे को आ रहे होते हैं। यहाँ पर एनिमी वुकोंग बना होता है और उसको स्कोप इन करके मैं फाइनली खत्म कर देता हूँ। और ऊपर से भी ना एनिमी का मार्क आता है रेड वाली ग्लूअल के पास, तो मैं उसको तोड़ता हूँ लेकिन वहां पर कोई भी नहीं होता है। लेकिन इस घर के नीचे से एक एनिमी के फुट स्टेप आते हैं, जैसे मैं नीचे निकल के आता हूँ तो एनिमी को बहुत ज्यादा डैमेज करता हूँ, लेकिन बहुत ही कम डैमेज एनिमी को गिरता है क्योंकि मेरे पास गन स्किन नहीं होती है। लेकिन ये एनिमी को भी मैं अपने स्किल के दम पर एलिमिनेट कर देता हूँ और अब एक ही एनिमी अलाइव होता है। और ये एनिमी को अगर हम लोग मार देते तो हम लोग का ये गेम में बोया निकल जाएगा। और ये गेम में हम लोग के 8 किल होते और इधर ही मेरे को एनिमी के फुट स्टेप आते, जैसे अंदर आता हूँ तो एनिमी वुकोंग बन जाता है और एनिमी का मैं स्किल ब्लॉक कर देता हूँ।
यहाँ पर एनिमी पैक करके पीछे भाग रहा है और एनिमी बाहर निकल गया। एनिमी को डैमेज लगता है भाई, 8-9 का डैमेज एनिमी को गिरता है, क्योंकि मेरे पास तो कोई भी गन स्किन नहीं होती है, लेकिन हेडशॉट मार के मैं एनिमी को फिनिश कर लेता हूँ। और आज का पहला गेम मैं बुइया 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 करता हूँ। और ये गेम में हम लोग के 9 किल होते हैं और मैं प्लेटिनम 4 से डायमंड 1 में गिर जाता हूँ और मेरे को 51 का प्लस मिलता है। और ये गेम में ना यार बहुत सारे व्हीकल एनिमी यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर मैं दोनों ही गाड़ी को तोड़ देता हूँ। सामने एक एनिमी होता है जिसको भाई हेडशॉट भी लगता है, लेकिन देखो यार बिना गन स्किन के खेलना कितना ज़्यादा मुश्किल होता है। बंदे को मैं हेडशॉट भी मारता हूँ लेकिन वो बच जाता है, तो जल्दी से मैं अंदर आके मेडकिट लगा लेता हूँ और अपना हेलमेट को भी सुधार लेता हूँ। और फिर बाहर निकल के मेरे पास 2-3 ग्रेनेड होते हैं, तो यहाँ पर ना एनिमी देखो सेंटोनियो को यूज़ करता है, उसके पास स्ट्रॉगन होती है, उसको बहुत सारा डैमेज गिरा होता है। तो यहाँ पर हम लोग एक बम को मतलब कुक कर लेते हैं। एंड यहाँ पर एनिमी का स्किल तो ब्लॉक होता है और एनिमी शायद ये ट्रक के पास है, वो लैंडमाइन लगा के भागा है और उसको 132 मतलब 132 का डैमेज लगता है ग्रेनेड से, तो जल्दी से रस करते हैं। यहाँ पर एनिमी को हम भाई FGL से ही एलिमिनेट कर देते हैं। और यहाँ पर देखो इसने लैंडमाइन लगाई होती है, पहले इसकी लैंडमाइन तोड़ देते हैं। यहाँ पर ग्लूअल टूट रही है तो ग्लूअल लगा के हम लोग लूट कर लेते हैं। और UMP मेरे को चलानी नहीं आती तो हम लोग ना जल्दी से MP5 निकाल लेते हैं। और मेरे पास थोड़ी चिप भी होती है तो इसको 3 चिप हम लोग कर लेते हैं। और देखोगे तो एक गेम में हम लोग का एक ही किल होता है और एक ही एनिमी अलाइव होता है। लास्ट वाला एनिमी ट्रक के पीछे होता है और भाई उसको थोड़ा सा ही डैमेज गिरता है यार, तो हम लोग को उसके पास में जाना पड़ेगा। मेरे पास बम भी है तो बम फेंकेंगे उसके ऊपर। और यहाँ पर यार बम तो उसको ज़्यादा डैमेज नहीं लगता है, और बम मैंने फेंका है और ये वाला बम तो हम लोग का वेस्ट हो जाता है। और यहाँ पर यार मेरे मुंह पे ही बम गिर जाता है और एनिमी का स्किल ब्लॉक होता है और भाई पूरा रेड नंबर मार के मैं उसको एलिमिनेट कर देता हूँ। और फिर से हम लोग एक और गेम बुइया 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 करते हैं और ये गेम में हम लोग को 50 का प्लस मिलता है और हम लोग डायमंड 2 पहुँच जाते हैं।
Congratulation, congratulation.
और बैक करने पे मेरे को ये बहुत सारे रिवॉर्ड मिलते हैं और मेरा ये आईडी का लेवल भी 17 हो जाता है। तो फिर हम लोग जल्दी से नेक्स्ट गेम स्टार्ट करते हैं।
1 hour later.
और फिर बहुत देर गेम खेलने के बाद अब ये गेम के बाद हम लोग का डायमंड 3 होने वाला होता है। और ये गेम में जस्ट लास्ट के 5 ही एनिमी अलाइव होते हैं और 3 मेरे किल। और ये घर के ऊपर एक एनिमी होता है, मैं सीढ़ी के पास लैंडमाइन लगी होती है, सीधा ऊपर भागता हूँ, एनिमी को डैमेज करता हूँ, एनिमी का स्किल ब्लॉक करता हूँ और ये एनिमी को ख़त्म कर देता हूँ। और हम लोग फाइनल फाइट में भी आ जाते हैं। बहुत सारे कॉइन होते हैं तो यहाँ पर मैं कुछ निकाल लेता हूँ दुकान से। तभी मैं नीचे देखता हूँ एक एनिमी गाड़ी लेके भाग रहा होता है, तो उसका गाड़ी तो मैं तोड़ देता हूँ। और यहाँ पर वो गाड़ी के पीछे चला गया। बहुत सारे एनिमी यहाँ पर होते हैं, एनिमी को बहुत सारा डैमेज लगता है लेकिन वो ऊपर भाग रहा है तो जल्दी से उसके पीछे पीछे चलते हैं। और यहाँ पर वो चलो इसका सोनिया एक्टिव है और यहाँ पर ये डाउन हो गया, हॉल्ला जाइन ले रहा है, तो जल्दी से किल फिनिश करते हैं। और नीचे एक और एनिमी बैठा होता है, अभी नीचे एक और एनिमी है, फुटस्टेप आ रहे हैं उसके बहुत तेज़ी से।
और यहाँ पर हेल्थ थोड़ी सी कम होती है तो एक मेडकिट भी लगा लेते हैं एंड अपनी वेस्ट को भी सुधार लेते हैं। एंड अभी सिर्फ 2 एनिमी अलाइव होते हैं और ये एनिमी को मैं थोड़ा सा डैमेज करता हूँ, लेकिन ये दूर भाग जाता है। एनिमी का स्किल भी ब्लॉक होता है। जल्दी से अंदर रश करते, इसने पैक कर लिया तो इसकी ग्लूअल तोड़ते और भाई ये तो ग्लूअल भी नहीं टूटती है जल्दी से। और यहाँ पर डैमेज और फाइनली ये एनिमी खत्म हो जाता है, लेकिन यहाँ पर एक एनिमी बम फेंक देता है तो हम लोग पीछे भागते हैं और मेरे को डैमेज भी लगता है। यहाँ पर जल्दी से हम लोग अंदर रश करते हैं और एक मिनट हम लोग यहाँ पर लैंडमाइन लगा के ना थोड़ा सा पीछे निकलते हैं क्योंकि वो काफ़ी बढ़िया एनिमी मेरे को लग रहा है। और यहाँ पर लास्ट वाला एनिमी अलाइव होता है, सिर्फ एक एनिमी, और वो ना मेरी लैंडमाइन के ऊपर ही चढ़ के मर जाता है जो मैंने पीछे लैंडमाइन लगाई होती है। और ये गेम में भी हम लोग का बुइया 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 हो जाता है। और ये गेम में हम लोग के 7 किल होते हैं और हम लोग को पूरा 44 का प्लस मिलता है। और हम लोग बहुत देर मेहनत करने के बाद डायमंड 3 भी पहुंच जाते हैं, लेकिन अब हम लोग को बहुत कम ही प्लस मिलता है और मेरे को ये चैलेंज बहुत ज़्यादा हार्ड लगने लगता है। और अब ये गेम के बाद हम लोग को थोड़ा ही प्लस चाहिए होता है डायमंड 4 जाने के लिए कि नीचे एक एनिमी होता है जिसको भाई पूरा लाल नंबर से मैं ख़त्म कर देता हूँ। और एक और एनिमी ना नीचे होता है, मतलब वो बुलेट मूवमेंट कर रहा होता है, उसको उछल के मैं हेडशॉट मारता हूँ, लेकिन ये यहाँ से गायब हो जाता है और ये पीछे ना सीढ़ी के पास आ जाता है। यहाँ पर पहले मैं इसको ढूंढता हूँ, लेकिन वो यहाँ पीछे होता है और मेडकिट लगा रहा होता है, इसको मैं खत्म कर देता हूँ और हम लोग के 2 किल निकल जाते हैं। एक एनिमी और दिखता है, ऐसे ही मैं स्कोप खोलता हूँ और एकदम से वो एनिमी को 2 हेडशॉट लग जाते हैं और हम लोग के भाई 3 किल निकल जाते हैं। और यहाँ पर बहुत देर गेम को बैठने के बाद हम लोग को एक और एनिमी दिखता है जिसको मैं बहुत ज़्यादा डैमेज करता हूँ, लेकिन वो ग्लूअल लगा देता है। और यहाँ पर मेरे पास FGL होती है, ग्लूअल में आग लगाने वाली गन, तो मैं इसकी ग्लूअल पे मारता हूँ, वो नीचे में ही होता है तो उछल के एक गन मारता हूँ, 2 गोली मार के उसको फिनिश कर लेता हूँ। और सेफ जोन भी श्रिंक होता है और यहाँ पर मैं सेफ जोन कवर करने जाता हूँ कि भाई एक एनिमी मेरे को बहुत ज़्यादा डैमेज कर देता है। यहाँ पर मैं ग्लूअल लगा के सुपर मेडकिट लगाता हूँ कि वो मेरा ग्लूअल तोड़ने लग जाता है और आग लगाने वाली ग्लूअल गन मार देता है। यहाँ पर मेरी ग्लूअल बहुत तेज़ी से टूटने लगती है। ये देखो मेरा ग्लूअल कितना तेज़ी से टूटता है, सेफ जोन भी श्रिंक होने लगता है और मेरे को ये मेडकिट ही नहीं लगाने देता है। यहाँ पर भाई हम लोग को सेफ जोन से बहुत ज़्यादा डैमेज गिरने लगता है तो मैं थोड़ा आगे निकल जाता हूँ, लेकिन वहाँ पर ना एक और एनिमी आ जाता है, वहाँ पर उन दोनों का फाइट होने लग जाता है। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा पीछे से डैमेज करता हूँ और यहाँ पर उन दोनों का फाइट होने लगता है, तो यहाँ से मैं थर्ड पाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन उन दोनों का फाइट होता है ना तो बहुत ज़्यादा ग्लूअल डली होती है, तो मैं यहाँ से कुछ भी नहीं कर पाता हूँ। पास आके यहाँ से ग्रेनेड फेंकता हूँ, लेकिन ग्रेनेड मेरा बहुत ही दूर जाके नहीं पड़ता और वहाँ पर एक एनिमी डाउन होता है। मैं किल उठाने की कोशिश करता हूँ लेकिन वो किल ले लेता है और वहाँ पर बस अब एक ही एनिमी अलाइव होता है। और यार बहुत खतरनाक सा एनिमी लग रहा है, मतलब उसके पास ना यार लेवल 7 की शॉटगन लग रही है मेरे को। मैं अपना ट्रक मंगा लेता हूँ, मतलब ट्रक बुला लेता हूँ, एनिमी का स्किल ब्लॉक करता हूँ, लेकिन वो मेरे को बहुत ज़्यादा डैमेज लगा देता है। यहाँ पर मेरा ट्रक जैसे ही आता है तो मैं जल्दी से अपने ट्रक में जाके बैठ जाता हूँ और एक सुपर मेडकिट भी लगा लेता हूँ। कुछ सेफ जोन देख सकते हो कितना ज़्यादा छोटा हो जाता है और इसने मेरा गाड़ी भी बस मतलब कितना ज़्यादा तोड़ दिया होता है।
यहाँ पर मेरे पास ना ग्लूवल भी ख़त्म हो जाती है। यहाँ पर मेरा मतलब गाड़ी टूट जाता है, इसको मैं डैमेज मारता हूँ लेकिन मेरे पास ग्लूवल नहीं होती है। यहाँ पर इसको हेडशॉट भी लगता है, लेकिन यार वही मतलब बिना गन स्किन के खेलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और यहाँ पर भाई मैं इतना सारा उसको डैमेज मारता हूँ लेकिन वो मरता ही नहीं है, मतलब बिना गन स्किन के वो मरता ही नहीं है। और ये गेम में देखोगे तो हम लोग के भाई 5 किल होते हैं और ये गेम में भाई सुबह के 4 बज जाते हैं और हम लोग का डेली मिशन लगता है और मेरे को 58 का प्लस मिलता है और मैं डायमंड 4 पहुंच जाता हूँ। और फिर बहुत देर गेम खेलने के बाद बस ये गेम के बाद हम लोग का डायमंड से हीरोइक होने वाला होता है। यहाँ पर लॉन्च पैड का यूज़ करके मैं ये बड़े वाले घर में आ जाता हूँ। यहाँ पर ना बस लास्ट के 10 ही एनिमी अलाइव होते हैं और एक मेरे किल यहाँ पर एक एनिमी बैठा होता है जिसको शॉटगन से मैं फिनिश आउट कर लेता हूँ और हम लोग फाइनल फाइट में भी पहुंच जाते हैं। हम लोग आ जाते हैं फिर सीधा लास्ट जोन में। एक एनिमी ऊपर आने की कोशिश करता है, उसका मैं पहले स्किल ब्लॉक करता हूँ, डैमेज करता हूँ। यहाँ पर वो मेरे को फंसा देता है तो मैं नीचे जंप करता हूँ। यहाँ पर एनिमी बहुत तेज़ी से भाग रहा होता है और वो उस तरफ निकल जाता है, मैं भी उसके पीछे पीछे आता हूँ और मेडकिट लगा रहा होता है, मैं उसको मार देता हूँ। और अब सिर्फ एक ही एनिमी अलाइव होता है और हम लोग के गेम में 4 किल हो जाते हैं। और वो लास्ट वाला एनिमी यहाँ पर ना गाड़ी पे होता है, वो लंबरगिनी पे होता है। मेरे पास M24X होती है तो पहले मैं उसका गाड़ी तोड़ देता हूँ और जैसे ही वो ग्लूवल लगाता है ना मैं बैठ के उसकी ग्लूवल तोड़ने लगता हूँ। ये वाली गन बहुत अच्छी होती है, बिना गन स्किन के भी बहुत अच्छी चलती है, ड्रॉप में मिलती है हमको। देखो उसको कितना सारा डैमेज लगता है, 30-30 का, और इसका रेट ऑफ फायर भी बहुत ज़्यादा ही खतरनाक होता है। यहाँ पर मैं उसकी ग्लूवल तोड़ते जाता हूँ, तोड़ते जाता हूँ और लास्ट में जाकर उसको डाउन कर देता हूँ। वो हॉल जाइन लेता है तो किल फिनिश कर लेता हूँ। फाइनली भाई इतनी देर रैंक पुश करने के बाद हम लोग एक और गेम बोया करते हैं। 5 किल हम लोग के गेम में होते हैं और हम लोग डायमंड से हीरोइक पहुंच जाते हैं बहुत देर पुश करने के बाद। और हम लोग का भाई ये गेम में मतलब ये आईडी में पहला अनवेलप भी अटैच हो जाता है। और ये वीडियो का लाइक एम हम लोग रखते हैं 200 लाइक्स का। अगर आप लोग ये वीडियो पे 200 लाइक करवा देते हो तो मैं ये सीजन डाउन होने से पहले ये ब्रोंज वाली आईडी में Grandmaster आप लोग को लगा के दिखाऊंगा और साथ ही ये आईडी में इंडिया का वेपन ग्लोरी टाइटल भी निकाल के दिखाऊंगा।